एक तरफ जहां पूरा देश कुरूना से लड़ रहा है तो वहीं देश की सीमा पर हमारे जवान दुश्मनों से लोहा ले रहे हैं जी हां कश्मीर के केरन सेक्टर में आतंकियों से मुद्भेड में भारतिय सेना ने पांच आतंगवादियों को मार के राया लेकिन मुद्भेड में भारतिय सेना के पांच वीर सपूद भी शहीद हो गए जिसमें 22 साल की शहीद छात्रपाल सिंग भी शामिल थे आपको बता दें कि छत्रपाल सिंग राजस्थान के जुन-जुनु जिले के गाउं छावसरी के रहने वाले थे और भारतिय सेना की चार पेरा स्फ यूनिट में इन दिनों उत्तरी कश्मीर के सेक्टर में एलोसी पर तैनाथ थे उनकी शहादत के बाद पूरे जिले को उन पर नाज है तो वहीं पूरा जुन-जुनु उनके जाने के शोक में टूब शहीद छत्रपाल के पिता सुरेश कुमार पाल ने बताया कि उनके परिवार मूल रूप से कानपुर कर रहने वाला है और पिछले तीन साल से चावसरी गाउं में निजी सेवाय दे रहा है और उन्होंने ये भी बताया कि शहीद छत्रपाल सिंग ने 2015 में सेना में भरती की थी साथ ही आपको ये भी बता दें कि शहीद छत्रपाल के पार्थिव शरीर को जुन जुन लाया गया और पूरे सम्मान के साथ उन्हें अंतिम विदाय दी कई निउस टेस्क